और मीठाइ बात करते हैं क्रोंस अल्दोल की QoD के इस पतंदोल में दोडिफरेंट यपाइड आपसको दूनों यदिह में अलफ राफ होक करता है लेकिन लेक्षे कम सेगमफ एक मेवारज होना ही साइए या फिन दोनों में अलफ यह था तो हम यहां पर दोनों example लिए है आप देखिए गाँ देखिए यहां पर when aldol condensation is carried out in two different aldehydes having one alpha-h atom by both or one carbonyl compound यहने कि यह तो दोनों aldehyde में आपका alpha-h होना चाहिए यह कम से कम एक में तो होना ही चाहिए देखिए यहां पर यहां पर यहां पर यह वाल aldehyde लिया है दोनों अलग है इसका नाम आप जानते हैं इसका नाम होगा ethanol और इसका नाम होगा propanol तो आप देखिए यहां पर यहां पर दोनों aldehyde में alpha-h है तो देखिए यहां पर जब दोनों aldehyde में alpha-h होगा तो यहां प पर आप देख पारेगी प्रोपिनल में और इथिनल में यहां पर एटेक किया है इस कारबन पर यहां से इनो लेट आयने जो आपने कार्विन मेकेनिजमा पर देखा था आप देखेंगे यहां से कारविन बनेगा से बनेगा कार्वेन इस वाले से और वो यहां पर अटेक करेगा तो बनेगा दूसरे वाला यह आप देख पारें कि यहां पर दोनों यहां से यहां से करेंगा वह अपने ही जैसे दूसरे के साथ similar LDH4 के साथ condens हो जाए तो देखिए क्या बनेगा यहवाला अलडूल और देखिए हैं यहां पर यहां से इस ऑसında कंथे मैं करेंगे हैं और दोनों क्रोसे कर वोगा के लिय네요 मेकनिजम उठाके पैक्टिस कीजिएगा आपको क्लियर हो जाएगा अब देखिए यहां पर दोनों यह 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 यहां पर प्रोड़क्ट एक ही बनता है आप देख पा रहे हैं कि यहां पर यहां से सीहेस ऐशो मैंनस ऐल이ट से बंता है कार्बेन और वह कार्बेन और इस ल्ढी आप करेंगा और यह बनेगा आपका ये और दोन इस यह सिऊ यह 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 कर रहा है यहां से यहिए तो देख पा रहे मेंicer और तो यहां से यह वाला H निकलेगा, bond double हो जाएगा, तो हर एक molecule में आपको water eliminate करना है next step में, जिससे आपको बनेगा, वहाँ पे corresponding alpha-beta unsaturated carbonyl compound, यानि कि alpha-beta unsaturated aldehydes आपको मिलेगे इंचारों में, यह step में आप skip किया हुआ है, वह आपको practice में करना है, इस example लेते हैं, तो इस example पर आप देख रहें कि no alpha-h, यहां पर alpha-h नहीं है, लिकर यहां पर आप देख रहें कि यहां पर alpha-h है, और यहां पर 3 alpha-h है, तो यह दुनों compound, दुनों aldehydes different है, एक aldehydes में alpha-h नहीं है, दूसरे aldehydes में आपको देख पारे alpha-h है, dilute NUH 10% में इसको rate करा रहे हैं, तो आप जानते हैं, रेक्षन कहलाएगी cross-aldol, cross-aldol में आपको देखना है कि जहांपे alpha-h है, वो inolizable carbon होगा, यहां से आपका inolate iron या carbon iron बनेगा, तो यहां से CH2- बनेगा carbon iron, और वो carbon iron इस aldehyde carbon पर टेक करके बनाएगा, aldol, तो आप देख पारें, यह aldol cross-aldol से बनाएगा, क्योंकि दो different aldehyde में reaction हो रहा है, अब बात करते हैं, कि जब यहां से carbon iron बनेगा, तो वो अपने ही दूसरे molecule के साथ combine करके बनाएगा, self-aldol product, तो यहां पर दो product बनेंगे, एक बनेगा cross-aldol, जब दो different aldehydrate करेंगे, और दूसरा बनेगा self-aldol, अब अगला step है यहां पर, क्योंकि heat कराते हैं, तो water eliminate होता है, जो पहले नहीं करायता आप कराते हैं, तो आपको ध्यान देना है, कि यहां से आपका OH और यह वाला H will eliminate, OH और H will eliminate, जब आप यहां से water निकाल देंगे, तो जड़ा एजूम करिए, structure या compound आपको कैसा दिखाई पड़ेगा, यहां पर CH, double bond CH, और यह हो गया CHO, यहां पर देखें, CH, double bond CH, और यह देखें, compound यह बन गया आपका, CS3, CH, double bond CH, और यह हो गया आपका CHO, इसका नाम होता है बच्चो, cinemaldehyde, इसका नाम होता है, cinemaldehyde, और यह तो आप देखी रहे हैं, इसका नाम होता है, आप देखिए, 1, 2, 3, 4, alpha, beta, unsaturated aldehyde है यह,